नमस्कार दोस्तों, One India मैं प्रशान्त आप सभी का स्वागत करता हूँ तालिबान ने अफगानिस्तान में बंदू के दंपस सत्ता हासिल कर ली तालिबान के अत्यशारों के वीडियो और तस्वीरें दुनिया भर में देखी गई तालिबान की पहचान धार्मिक कट्रता को बढ़ावा देने और मानोधिकारों को कुचलने वालों के रूप में देखा जा रहा है अफगानिस्तान के कई क्रिकेटरों ने अफगानिस्तान के हालत पर गंभीर जिंता जदाई लेकिन इन हालातों में भी पड़ोसी देश पाकिस्तान के मुझ से तालिबान के लिए गुनगान ही निकल रहे है ताजा समर्थन पाकिस्तान के लेटीम के पूर कप्तान शाहिद अफरीदी की ओर से आया है अफ्रीदी ने भी खुले तोर पर तालिबान का समर्थन किया है और कहा है कि आतंगवादी संगठन सक्ता में पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आया है पाकिस्तानी पतरकार नैला इनायद द्वार ट्वीट किये गए एक वीडियो क्लिपिंग में अफ्रीदी को पतरकारों से ये कहते देखा जा सकता है अफरीदी ने मीडिया से बात करते हुए तालिबान के सत्ताक में वापसी का समर्थन किया है और ये भी कहा कि इस बार वो पॉजिटिव माइंडसेट के आए हैं वो कई छेतरों में महिलाओं को काम करने की ज्यादत दे रहे हैं इसमें राजनीती भी शामिल है अलाकि अफरीदी का ये बयान अफगानिस्तान छोड़कर भाग रहे लोगों से मेल नहीं खा रहा है अजारों लोग बता रहे हैं कि तालिबान घरों में घुसकर अफगानियों को गोली मार रहे हैं और महिलाओं पर जुल्म कर रहे हैं अफरीदी का ये वीडियो का तेरी से वैरेल हो रहा और इसके बाद से ही अफरीदी को सोचल मीडिया पर जम कर लताड भी लगाई जा रही है कुछ ने पुराने बयानों को याद दिलाते हुए कहाए कि अफरीदी की सोच ऐसी ही है एक यूजर ने लिखा जल्दी तालिबान की ग्रिकटी माने वाली है एक अन्य ने कहा तालिबान के लिए शाहिद अफरीदी का खुला प्यार असल में कई एंटरनेशनल भारतियों की परचाई है आपको तदी अफरीदी अपने भारत विरोधी बयानों के लिए हमीशा से जाने जाते हैं आए दिन भारत को लेकर जहर उगन्ना उनके आदत में शुमार हो गया है लेकिन इस बार तालिबान का समर्थन कर वो बूरे फस्ते हुए नजर आ रहे हैं फिलाल कि इस वीडियो में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वो इंडिया के साथ